नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मिशिन वी कमपनी जिसमें हम आपके लिए लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडिया तो दोस्तो आज का जो बिजनेस आइडिया है ये बहुत ही यूनीक और प्रॉफिटेबल बिजनेस आइडि हैं तो ये बिजनेस आप अपने घर से भी कम इन्वेस्टमेंट में शुरू कर सकते हैं जादा आपको इन्वेस्टमेंट भी नी चाहिए और अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट लगाना भी चाहते हैं तो वो आपका पैसा जल्द ही आपको रिटर्न हो जाएगा क्योंक ही लगते तो सारा हम आपको इसके बारे में बताएंगे तो वीडियो को लास तक जुरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिएगे रेड कलर के बटन को आप सबस्क्राइब कर सकते हो ताकि नए नए बिजनेस आइडियास आपके पास हम बेच सकें तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं दन्यवाद दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनेस आइडियास और नएनी जैनकारी के वाला खेल नमस्कार दोस्तो आप देखे हैं मारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मशिनवी कंपमी और हम आपके लिए आज देखे आएं हैं नोटबुक मैनुफेक्शनिंग बिजनेस के बारे में कि कैसे शुरुआत करते हैं क्या मशिनवी रिक्वाइड होता है उसका और कैसे कैसे नोटबुक तयार होता है चलिए आज हम रखाते हैं कि पहली मिश्टी में क्या होता है सबसे पहले सबसे पहले हमारे बास रूल पेपर है यह आप देख सकते हो यह हमारे बास पेपर है इसके साथ हमने इंटेक्स पेपर साथ लगाके और काउंट करके हमने बिले बोड बुक तियार करता है अब यह देख सकते हैं यह पेपर है बीच में हमने इंडेक्स लगाया है और यह टाइकल पेपर है यह सारी चीज़े हमने काउंट करके पहले त्यार कर लेनी हैं त्यार करने के बाद यह मिशीन आती है हमारी स्टिचिंग फोल्डिंग और स्वेरिंग उसी हमने हमने ही त्यार हो के त्यार होगा है त्यार होनेग बार यह सारा है इसको हमने करना कटिंग करना है कटिंग आप हमारे पीछे देख सकते हुआ क्वीए कितने मीटर हमें कटिंग और बीड करने के बाद स्यिवेग करके कि कटिंग यह थो जाए है फिनिस्ट वापी त्यार होगा तो वह आप देख सकते हो एक हम पूरबुक त्यार हो जाए पूर का फोलना है है फुर का चोटा बड़ा जो भी कॉपी है वो शारह त्यारा यहाँ अग्याण सकते इस में जैसे देख तो आपको मैं जाते हूए है हुआ हैं श्रींक रेप करने के लिए आपका ला मुझे है तुछ जाए लू लगाओ आप इसके अपीच दॉपी तो इसने आपति वाली रैपिंग चाहिए है जैसे स्ट्रिप टैटिंग जिसे हम कहते हैं अगतर फैसे निए यह मेने पट्टी वाली दाल होगा तो इसका स्क्रिप् टैटिंग हो जाएगत वह का निए पूरा से आप देख है मशीन है उसके पार हैं किया अपने स्पैरल पंचिंग करना है किया को तयाल दोस्तों वीडियो में जो आप मशीन देख रहे हो यह फुली आटोमेटिक मशीन है इसमें आप सभी टाइप का बड़ा शोटा नोटबुक रिजिस्टर बना सकते हो ऐसे कि आपको मैनूल मशीन चाहिए तो मैनूल में भी आप काम शुरू कर सकते हो जो कि आपका कम बजट में भी शुरू हो जाता है झाल भी आपको मैं आपको मैं पाल में पाल जाता हुआ हो जाता है झाल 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 मर्जी देर आप स्टॉक में रख सकते हो तो इसका वीडियो आप देख सकते हो कितना आसान काम है ये झाल